हेलो एवरीवन, मैं doctor Monika Bhardwaj homeopathic consultant एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आशा करती हूँ कि आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होंगी और आपको पसंद आई होगी। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. तो आज हम बात करेंगे melasma के बारे में, जिसको लोकल भाषा में झाइयाँ बोलते हैं। अगर आप भी इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होने वाली है। तो आज हम इस वीडियो के में डिस्कस करेंगे कि melasma क्या होता है, किन कारणों से होता है, किस तरीके से इसका बचाव किया जा सकता है और homeopathic treatment का क्या रोल है इस melasma की कंडीशन में। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। Melasma एक बहुत कॉमन स्किन डिसऑर्डर है, स्किन कंडीशन है, जिसमें होता क्या है कि डार्क डिस्कलर्ड पैचेस फॉर्म हो जाते हैं, बन जाते हैं फेस के ऊपर। फेस में कॉमनली इन्वॉल्व पार्ट होते हैं forehead, bridge of the nose, cheeks and chin, ये कॉमनली इन्वॉल्व होते हैं और ये कंडीशन ज़्यादातर प्रेगनेंसी के केसेस में देखने को मिलती है। तो इस वजह से इसको मास्क ऑफ प्रेगनेंसी भी बोलते हैं। ये सिमेट्रिकल कंडीशन होती है, मतलब बोथ साइड सेम मार्क्स बनते हैं इस कंडीशन में और ज़्यादातर 90% ये कंडीशन फीमेल्स में देखने को मिलती है। डार्क स्किन फीमेल्स होती हैं उनमें देखने को मिलती है, बट ये मेल्स में भी मिल सकती है। ये एक हार्मलेस कंडीशन है, मतलब इस ये कंडीशन डेंजरस नहीं होती, बट ये इमोशनल एस्पेक्ट पे बहुत ज़्यादा परेशान कर देती है ज़्यादातर फीमेल्स को, क्योंकि उनको आप क्योंकि वो अपनी ब्यूटी को लेके ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं तो उनमें डिप्रेशन होने के भी चांसेस रहते हैं इस कंडीशंस की वजह से। तो इसको क्योर करना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है। इसके कारण बहुत सारे होते हैं। बेसिकली इस कंडीशन में होता क्या है, जो हमारे स्किन सेल्स होते हैं जिनको हम मेलेनोसाइट्स बोलते हैं, वो ज़्यादा पिगमेंट सिक्रीट करने लग जाते हैं, जिसको बोलते हैं मेलेनिन। डार्क पिगमेंट होता है जिसको मेलेनिन बोलते हैं, वो ज़्यादा सिक्रीट करने लग जाते हैं इन रेस्पॉन्स टू सनलाइट या हार्मोनल इम्बैलेंस या कुछ मेडिकेशंस होती हैं उनकी वजह से। अब हम बात करते हैं कि इनके कारण क्या क्या होते हैं, melasma के कारण क्या क्या होते हैं। सबसे पहला, ये जो डार्क स्किन फीमेल होती है ना, मतलब जिनका कॉम्प्लेक्शन थोड़ा डार्क होता है, उन फीमेल्स में ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि उनमें जो डार्क पिगमेंट मेलेनिन होता है वो ज़्यादा होता है। इसकी वजह से ये कंडीशन ज़्यादा डार्क स्किन फीमेल में देखने को मिलती है। और अगर कोई भी किसी भी टाइप का हार्मोनल इम्बैलेंस हो, मतलब अगर एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोन लेवल अगर इंक्रीज़ हो बॉडी में, तब ये कंडीशन देखने को मिलती है, जैसे प्रेगनेंसी के केसेस हो गए उनमें, और हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी अगर होती है तब भी उन केसेस में melasma देखने को मिल सकता है। थायराइड डिसऑर्डर्स हो गए हैं, और कुछ मेडिकेशन, सर्टेन मेडिकेशन जैसे एंटी कन्वल्सेंट ड्रग्स होगी उनमें, एंटी कन्वल्सेंट मतलब जिनको दौरे आते हैं वो जो दवाइयाँ ले रहे हैं द, उन दवाइयों में भी, उन दवाइयों को लेने की वजह से भी ये कंडीशन देखने को मिल सकती है। अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में melasma है, मतलब अगर आपके पेरेंट्स में जीन्स में अगर melasma था तो आपके होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट कारण होता है melasma का sun exposure area, sun ex frequently going to sun exposed area, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अगर सन एक्सपोजर होता है बॉडी का तो उस कंडीशन में ज़्यादा देखने को मिलती है ये कंडीशन। तो ये हाई एल्टीट्यूड वाले जो एरिया हो गए ना, जो माउंटेनियस एरिया होते हैं, वहाँ ज़्यादा देखने को मिलती है ये कंडीशन, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि आप इसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं। इसको प्रिवेंट करने के लिए जब भी आप सन एक्सपोज्ड एरिया में जाते हैं तो उसके 20 मिनट पहले आपको सनस्क्रीन लगानी है। सनस्क्रीन का भी कौन सी आपको सनस्क्रीन यूज़ करनी है, जिसका एस पी एफ थर्टी प्लस हो, मतलब थर्टी से फिफ्टी की रेंज में हो, उस सनस्क्रीन को आपको यूज़ करना है। और ऐसा नहीं है कि आपने एक बार लगा लिया तो वो पूरे दिन आपको हेल्प कर, आपको प्रोटेक्ट करेगी, ऐसा नहीं है। आपको हर दो घंटे में रीअप्लाई करनी है। Melasma अपने आप ठीक हो, हो जाने वाली कंडीशन है। ये जैसे ही इसका कारण रिमूव हो जाता है तो ये अपने आप फेड अवे हो जाती है। मतलब अगर जैसे इसका कारण प्रेगनेंसी है, ज़्यादा हार्मोन सिक्रीट होने की वजह से ये कंडीशन हुई है, तो अगर जब हार्मोन बैलेंस हो जाते हैं तो ये कंडीशन अपने आप ठीक हो जाती है। मतलब अगर ये प्रेगनेंसी में ये कंडीशन हुई है तो उसके डिलीवरी, बेबी के डिलीवरी होने के बाद दो तीन महीने के बाद ये कंडीशन अपने आप ठीक हो जाती है। लेकिन कुछ कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जिनमें ये ठीक नहीं हो पाती, तो उसमें आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले सकते हैं, जिसमें बहुत सारी वंडरफुल मेडिसिन है। Homeopathy में बहुत सारे वंडरफुल मेडिसिन हैं जो melasma की कंडीशन को परमानेंटली क्योर करने में हेल्प करती हैं। हाँ, और आप प्रिवेंट करने के लिए वैसे तो जो हेल्दी डाइट होती है वो वो उसका इतना बड़ा रोल नहीं होता melasma को क्योर करने में, बट आप हेल्दी डाइट, न्यूट्रिशियस डाइट आपकी स्किन को हेल्दी रखने में हेल्प करती है, जिसमें आपके विटामिन ए, सी, ई होना चाहिए और ओमेगा थ्री फैटी एसिड होना चाहिए आपकी डाइट में, ताकि आपकी स्किन हेल्दी रहे। तो अगर आप ये भी अपने डाइट में इंक्लूड करते हैं, ये omega three fatty acid, vitamin A, C, E, तो इसकी वजह से आपकी स्किन हेल्थी रहेगी और आप प्रिवेंट कर सकते हैं इस कंडीशन को। अब हम बात करते हैं कि कैसे होम्योपैथिक ट्रीटमेंट आपको melasma की कंडीशन से परमानेंटली क्योर कर सकती है। तो Homeopathy में बहुत सारी वंडरफुल मेडिसिन है, तो हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे कि आप कौन कौन से symptoms आने पे कौन सी मेडिसिन लेनी है। पहली मेडिसिन है सीपिया। सीपिया किन पेशेंट्स को लेनी चाहिए जिनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट ना रहे अपने घर बार में, कभी ऑक्यूपेशन में, कहीं भी उनका मन नहीं लगता, उनको अकेले रहने से भी डर लगता है और हमेशा सैड रहती हैं, रोती रहती हैं, इवन अपनी कंप्लेंट्स को भी बताती हैं तब भी रोने लग जाती हैं, और इनका जो कॉम्प्लेक्शन होता है वो येलो होता है। और हाँ, इनमें येलोइश स्पॉट मिलेंगे यहाँ चीक्स पे, ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, फोरहेड पे।
और इनकी जो भी कंप्लेंट्स होती हैं, इनको बहुत ज़्यादा मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी होती है। इस इनकी जो सीपिया की फीमेल्स होती हैं, इनमें मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी देखने को मिलती है और छोटी छोटी बात पे इरिटेट हो जाती हैं। अगर ये सब Symptom आप में हैं तो आप सीपिया मेडिसिन ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम के पेशेंट में ग्रेइश येलो डिस्कलरेशन मिलता है फेस के ऊपर और इनमें जो लाइकोपोडियम के पेशेंट होते हैं इनमें डार्क ब्लू रिंग्स मिलेगी अंडर द आइज, यहाँ पे डार्क ब्लू रिंग्स मिलती है। और जो इनके लाइकोपोडियम के पेशेंट होते हैं इनको स्वीट्स, मीठा खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है, ये सेल्फ कॉन्फिडेंस इनका बहुत ज़्यादा लो होता है। अगर ये सब Symptom आप में हैं तो आप लाइकोपोडियम ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है कोलोफाइलम। को, कोलोफाइलम उन पेशेंट्स को लेनी चाहिए जिनमें मेंस्ट्रुअल और यूट्राइन ट्रबल्स हों, उनके साथ साथ Melasma हो, स्किन के ऊपर Melasma हो, तो आप कोलोफाइलम ले सकते हैं। इस टाइप कोलोफाइलम के जो पेशेंट्स होते हैं उनकी स्किन हॉट होती है और ड्राई होती है। नेक्स्ट मेडिसिन है प्लम्बम मैट। प्लम्बम मैट के जो पेशेंट्स होते हैं इनकी स्किन बहुत ज़्यादा शाइनी और ग्रीसी होते हैं और इनमें येलो स्पॉट्स मिलते हैं, चीक्स पे, फोरहेड पे, नोज़ पे, यहाँ पे येलो स्पॉट्स मिलेंगे। और इनकी जो फेस होता है वो पेल होता है, मतलब हल्का पीला पड़ जाता है और बहुत ज़्यादा वीक होता है, ठीक है। नेक्स्ट मेडिसिन है कैडमियम सल्फ। कैडमियम सल्फ बहुत अच्छी मेडिसिन है Melasma कंप्लेन के लिए। इसमें क्या होता है कि वही सेम कंप्लेन येलो स्पॉट मिलेंगी चीक्स पे, फोरहेड पे, नोज़ पे, बट जो इसके ये सारी कंडीशन है ये हवा लगने पे और सूरज से, मतलब सन एक्सपोजर से एग्रेवेट बढ़ जाती है ये सारी कंप्लेन। नेक्स्ट मेडिसिन है बर्बेरिस एक्विफोलियम। ये बहुत अच्छी मेडिसिन है बर्बेरिस एक्विफोलियम Melasma के लिए, या कोई भी स्कार मार्क हो गया तो उनको क्लियर करने के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। ये बेसिकली क्लियर करती है फेशियल कॉम्प्लेक्शन को। अभी हमने सारे मेडिसिन, सारी homeopathic medicine जो भी Melasma की कंडीशन में ली जाती है उनके बारे में डिटेल डिस्कशन किया। तो आपको अपने Symptoms इन मेडिसिन के Symptom से मैच करने हैं, तो जो भी मेडिसिन आपके Symptom से मैच हो रही है आपको वही मेडिसिन लेनी है। और अगर आप फिर भी कंफ्यूज हैं कि आपको कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए तो आप अपने नियर बाय होम्योपैथिक डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। Please like, comment, share and subscribe my channel. मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें।